नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Nain school of knowledge पर। दोस्तों, आज हम जो टेक्निकल के सब्जेक्ट के बारे में, हम जो इलेक्ट्रिकल सब्जेक्ट में steppers motor है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। steppers motor क्या होती है? steppers motor क्या होती है? A motor in which the rotor turns in discrete movement is called stepper motor. मतलब कि एक मोटर होती है जिसमें जो रोटर है ना वो स्टेप बाय स्टेप चलता है, उसको steppers motor कहते हैं। दीज डिस्क्रीट, ये दीज डिस्क्रीट मूवमेंट, ये मतलब स्टेप टू स्टेप मूवमेंट होती है ना, डिपेंड करती है upon the input pulses supplied to the rotor. ये जो रोटर को इनपुट पल्सेज दी जाती हैं उस पर डिपेंड करता है कि उसकी डिस्क्रिप्ट कैसे होगी, मतलब कि उसकी step by step speed movement कैसे होगी, वो उसकी इनपुट पल्सेज पर डिपेंड करता है। When we give one pulse, जब हम एक पल्स देते हैं रोटर को तो इट रोटेट्स 15 डिग्री, ये मतलब ये 15 डिग्री घूमता है। When we give two plate pulses, दो देंगे तो 15 गुणा दो तीस, अगर तीन देंगे तो 15 गुणा तीस, तीन पैंतालीस। The only movement moving part of stepper motor is the its rotor. Stepper motor का जो केवल मूविंग पार्ट होता है ना, वो केवल उसका रोटर होता है। Which has no winding commutator and brushes, जिसके ऊपर कोई ना तो वाइंडिंग होती है, ना कम्यूटेटर होता है और ना ब्रशेज होते हैं। construction, steppers motor का construction कैसे होता है? It is a simple electromagnetic motor, ये एक साधारण सी एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मोटर है। The stator of stepper motor, जो स्टेटर है steppers motor का, कंसिस्ट ऑफ आर्मेचर वाइंडिंग, उस पर आर्मेचर वाइंडिंग होती है। And the rotor is bounded, और रोटर बंधा होता है फील्ड वाइंडिंग के लिए। जो आर्मेचर वाइंडिंग है वो तो स्टेटर पर होती है, और जो फील्ड वाइंडिंग है वो किस पर होती है? रोटर पर। रोटर कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का steppers motor में, एक तो परमानेंट मैग्नेट रोटर और एक दूसरा variable reluctance motor rotor. Permanent magnet rotor क्या होता है? A stepper motor in which, जिसमें ए steppers motor जिसमें रोटर इज मेड अप, जो मेड ऑफ, जो रोटर बना होता है परमानेंट मैग्नेट, परमानेंट मैग्नेट का, having even number of poles, उसमें नंबर ऑफ पोल्स होते हैं, is called permanent magnet stepper motor.
वेरिएबल रिलक्टेंस रोटर क्या होता है? A stepper motor, एक stepper motor in which जिसमें रोटर इज मेड अप, जो रोटर बना होता है of soft iron, soft iron का हैविंग टिथ, जिस पर क्या होते हैं, दांत होते हैं, यानी पोल होते हैं ऑन द आउटर पेरिफेरी, इसके बाहरी हिस्से पर, टू ऑब्टेन वेरिएबल रिलक्टेंस। इस वेरिएबल रिलक्टेंस प्राप्त करने के लिए इसके आउटर पेरिफेरल पर टिथ होते हैं, जो वेरिएबल रिलक्टेंस रोटर होता है। ये डायग्राम है, इसका फॉर्मूला है alpha is equal to three sixty by N P. N का मतलब है नंबर ऑफ फेज, मतलब कि कितने फेज की मोटर है। फेज वाइंडिंग ऑन स्टेटर, मतलब फेज वाइंडिंग कितने फेज की मोटर है ऑन स्टेटर, स्टेटर पर। और पी क्या होता है, नंबर ऑफ रोटर टिथ, यानी नो या और या पोल्स। जैसे एक ये क्वेश्चन है, calculate the stepping angle of three phase twenty four poles motor, मतलब इसमें स्टेपिंग एंगल फाइंड आउट करना है अल्फा, जिसमें नंबर ऑफ पोल्स कितने हो गए ट्वेंटी फोर और नंबर ऑफ फेज वाइंडिंग कितनी है थ्री फेज। जैसा हम जानते हैं फॉर्मूला क्या है इसका, alpha by alpha is equal to three sixty by N P, इसलिए alpha is equal to three sixty by N क्या है, number of poles twenty four into three into twenty four, ये आ गया पाँच, इसलिए इसका स्टेपिंग एंगल कितना है five degree. Application of stepper motor, such motors are used, ऐसी मोटर्स प्रयोग की जाती हैं for operational control in computer peripheral, computer के ऑपरेशन के लिए प्रयोग की जाती हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में प्रयोग की जाती हैं, आईसी फैब्रिकेशन में यूज की जाती हैं और रोबोटिक्स में प्रयोग की जाती हैं। तो ये था stepper motor के बारे में डिस्कशन कि stepper motor क्या होती है, क्या यूज है, कितने प्रकार के कंस्ट्र-, कैसा construction है इसका। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय। बेल आइकॉन जरूर दबाएं।